नमस्कार दोस्तों dhsingh YouTube channel में आप लोगों का स्वागत है। आज हम लोग जानेंगे कि एक सोलर पैनल पे करंट कम क्यों कर देता है, धीरे धीरे करके वो करंट कम क्यों देता है, ये आज हम लोग जानेंगे। तो आपके सामने एक एम्पियर मीटर हमने रखा है, देखिए जो बोर्ड पे हमने रखा है उस पर आपको दिखाई दे रहा होगा चार एम्पियर करंट इस समय दे रहा है। आप देख रहे होंगे चार एम्पियर से कम दे रहा है इस समय। इसको हम सही करके आपको दिखाएंगे। सोलर पैनल के पास हम लोग आ गए हैं, अब आपको इस पे दिखा देते हैं किसके कारण वो करंट कम क्यों दे रहा है। और देखिए ये यही डस्ट, ये धूल जो जमा है, इसी के कारण हम लोगों का करंट कम दे रहा है। और इसको हम साफ करके देख लेते हैं क्या सही सच है कि यह धूल के कारण ही हमारा करंट कम दे रहा है कि ऐसे है। तो आज हम लोग जान लें। देखिए इस पे क्या करेंगे, हम लोग पानी ला लाएंगे, पानी से ला करके इसको बढ़िया से धुल देंगे। धुलने से कोई दिक्कत नहीं होगी, आप धुल सकते हैं। आप बाल्टी से पानी ला करके आप उसको धुलिए। देखिए इस तरह से पानी को गिराइए, गिरा करके उसको थोड़ा से रगड़ दीजिए। रगड़ने के बाद आपका डस्ट जो है ख़त्म हो जाएगा। ख़त्म होने के बाद हम लोग चल करके वहाँ एम्पियर मीटर पे चेक करेंगे कि ये सच में करंट बढ़ा है कि नहीं बढ़ा है। तो इसी तरह से आप लोग धुलिएगा, धुल करके आप उसके बाद देखिएगा। देखिए बढ़िया से धुल दीजिएगा उसको। ये डस्ट के कारण ये एम्पियर मीटर में हमारा कम करंट बता रहा है। आपको अभी दिखा रहे हैं कि नीचे चल करके देखिए हम उसको पूरी तरह से धुल दिए हैं। धुल करके पैनल को तुरंत नहीं रिस्पांस मिलेगा। देखिए ये आपका आठ एम्पियर करंट अभी दिखा रहा है, चार था और आठ एम्पियर करंट अब दिखा रहा है सोलर पैनल में। और तुरंत इसका रिजल्ट नहीं मिलेगा, जब तक आप हीट नहीं होने देंगे पैनल को तभी उसका रिजल्ट मिलेगा।